इस ख़बर की प्रस्तुत करता है एस्ट्रान यूनिसेक सलोन, कचेरी रोड अजमीर, सलोन जो आपको देता है स्टाइल वहीं दिसंबर 2014 के बाद से यानि की मोदी सरकार के कारेकाल से अब तक मोदी सरकार ने RTI के पिर्चार पर एक रुपे भी खर्च नहीं किया है अजमेर निवासी RTI एक्टिविस्त तरुन अग्रवान ने जानकारी एक RTI के जवाब में केंद्रिय सूचना और प्रसारण मंत्रले से प्राप किये जानकारी के अनुसार आटिय अदिनियम 2005 के पिर्चार पिर्चार पर अक्टूबर 2005 से अफ़ तक प्रिंट मीडिया पर 7,55,845 रुपे और इलेक्ट्रोनिक मीडिया पर 4,98,7,726 रुपे खर्च हुए है इलेक्ट्रोनिक मीडिया पर ये राशी अक्टूबर 2010 से दिसंबर 2014 के मद्दे खर्च की गई है पिर्चार पिर्चार को लेकर कमोबेश यही हालत प्रदेश सरकार और जिला पिर्चाशन के भी है ये आंक्ड़े ये दर्शाते हैं कि सरकार और पिर्चाशन ने आजाद भारत के सबसे महत्पून और क्रांतिकारी कानून को आमजन तक पहुचाने और उसके उप्योक को लेकर लोगों में जागरती पैदा करने की दिशा में कोई भी सकायरात्मप्रियास नहीं किया है अजमेर जिला पिर्चाशन ने पिछले 14 साल में एक भी रुपे 8 कानून के पिर्चार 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 पर खर्च नहीं किया हमने अमूमन देखा है कि सरकार जागरुकता के लिए आमजन से जुड़े विबिन कानून वा जनुकियों की सिवाओं से जुड़े मुद्दों का व्यापक परचार परसार करती है लेकिन इतने मैत्पूर्ण कानून का परचार परसार नहीं करने से ये संकेत साफ दिखाई देते हैं कि अफसर शाही को ये कानून रास नहीं आ रहा है और उनकी मन्शा और सोच ये नहीं है कि आमजन किसी भी विशे से जुड़ी जानकारी एक सामाने अटजी से प्राप्त कर ले और उनसे सवाल किये जाए चलिए देखिए इस मामले पर अजमेर के आट के अक्टिविस्ट क्या कह रहा है कि इस पे कितना परचार पर खर्चा किया तो मालूम चला कि पिछले 5 साल में जब से मोधी सरकार आई है 2014 से लेके और आज तक एक रुपया खर्च नहीं किया इस सरकार ने तो इस पे सरकार की मन्शा पर सवाल खड़े होते है कि एक तरफ तो जनता को जागरुक करने के लिए कानून लाया गया था पारदर्शिता के लिए लाया गया था एक तरफ आप उसमें संशोधन की बात करते है और दूसरी तरफ जो पिछली सरकार है इसमें परचार पे करोणों रुपया खर्च करती हुए आई है उस पे आपने रोक लगा दी क्या आपकी मंचा यह है कि पब्लिक लोग जागरुक नहीं हो क्या आप से सवाल नहीं करें तो यह मंचा एक खतरनाक इस्तिती है और यही जब हमने जिलापरशासन से पूछा था कि आपने कितना खर्चा किया तो जिलापरशासन ने भी एक र प्रशक्त और क्रांतिकारी कानून है ऐसा है मैं किसी सरकार को दो हिसलिये नहीं दोंगा क्यों यह राजनीति के पहले हो जाता है और हम लोग राजनीति वाले लोग नहीं है मैं इतना जरूर कहना चाऊंगा कि एक पूरे देश के अंदर एक ही ऐसी चीज आम जन को मिली थी सूचना का अदरकार कानून जिसके तहट हम किसी भी सरकारी कर्मचारी से इमानदारी से काम की उमीद रख सकते हैं लेकिन अब इजो वरतमान सरकार है जिस प्रकार सूचना है आई हमारे पास, उसके लिए जब सूचना है मांगी जाती है तो यहमारे को टालम टॉल जवाल दे करके साल, दो साल तक हमारे को घुमा दिया जाते हैं जब तक तो वो विचारा पीड़ित की हाल खराब हो चुके होता है तो आप मतलए इसको खर्चा नहीं करने से मतलब पता पढ़ रहा है कि आप राष्ट के जो आम जन है उसकी लिए कुछ नहीं करना चाहते हो आप केवल और केवल आप इसको जो दुर्पियों कर रहे हो हमार करोड़ों रुपे खर्च कर रहे हैं लेकिन एक रूपया भी हमारे सूचना की अधिकार कानून पर आमजन के लिए नहीं खर्च करके इस सरकार ने अपनी मंशा जाहिर कर दी है कि वह कुछ नहीं करना चाहती है आमजन के लिए यही मेरी शिकायत है इस सर्थ झाल थाल